Hello guys, welcome back to cricket with Sachin Bora. Guys, tennis ball के लिए परफेक्ट Batting stance क्या होना चाहिए जिससे आपके ग्राउंड के चारों तरफ छक्के लग सके। इसके ऊपर काफ़ी वीडियोस बनी हुई है, यूट्यूब के अंदर बनी हुई है, लेकिन प्रैक्टिस का तरीका किसी ने नहीं बताया। Batting stance ले लेने से ही आपके चारों तरफ शॉट नहीं जाएंगी, लेकिन Batting stance इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि आपका विकेट के अंदर बैलेंस होना इम्पोर्टेंट है। उसके लिए, उसके अलावा आजकल तो गाइज ऐसा ट्रेंड चल चुका है कि tennis ball में जो Batting stance बनाते हैं ना हम लोग, इस तरह से Batting stance बनाते हैं, देखो हल्का सा कर्व करके साइड में रहते हैं। उस कर्व से खेलता कौन है ये बताओ? आपने इतने टूर्नामेंट देख ले होंगे tennis ball के, कितने देख ले होंगे, कोई खड़ा रहता है वहाँ पे? हर कोई मूव कर रहा है, मूव कर रहा है, इसलिए कर रहा है। मूव करने से आपकी बॉडी बहुत क्विक रहती है, बहुत क्विक रहती है। लेकिन मूवमेंट के लिए भी आपको प्रैक्टिस चाहिए। अगर आपकी मूवमेंट नहीं है ना, आपकी मूवमेंट में प्रैक्टिस नहीं है, आप यहाँ से इस तरह से, जैसे कृष्णा सातपुते हैं, इन जितने भी बड़े लेवल के टेनिस प्लेयर हैं उनका देखना ऐसे मूवमेंट करते हैं। अगर ये प्रैक्टिस नहीं है तो कोई अगर आपको यहाँ पे यॉर्कर बॉल डालेगा ना, आपसे वो बॉल मिस हो जाएगी, आपका विकेट चला जाएगा। ये मैं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ। और आप ऐसे मूव कर रहे हैं, अगर आपको ऑफ साइड की प्रैक्टिस नहीं है ना, तो जैसे यहाँ ऑफ में डालेगा आपसे बॉल लगेगी नहीं, आपका ऐसा हो जाएगा। ये होता है मूवमेंट। लेकिन मूवमेंट से बहुत ज़्यादा फ़ायदा। अब स्टांस जो है, अगर आप ऐसे कर्व में रहते हैं टेनिस में, क्योंकि 90% गेम लेग साइड का है टेनिस में, लेग साइड का 90% गेम, तो उस गेम को सही बनाने के लिए थोड़ी सी ऑफ साइड की प्रैक्टिस भी आपकी होनी चाहिए। क्योंकि अगर ये कर्व में आप खड़े रहते हैं ना, क्या देगा, ज़्यादा से ज़्यादा चेस्ट लेवल में देगा, body attacking ball डालेगा, क्योंकि body attacking ball को आप आसानी से यहाँ मार सकते हैं। और फुल लेंथ की बॉल तो इस स्टांस से बहुत जाती जाती है, यहाँ की बॉल भी चली जाती है। अब दिक्कत कहाँ आती है, जो इस एंगल से यहाँ निकलती है उसके लिए दिक्कत आती है। तो उसके लिए क्या होता है, आपने ये स्टांस बना रखा है तो थोड़े दिन आपकी इस एंगल से बॉल निकाल के प्रैक्टिस करनी उसके लिए। इस एंगल से बॉल निकाली ना, ये बैट यहाँ उठा के, देखो यहाँ उठा के ऐसे मारने की प्रैक्टिस करनी है। ये एक कामयाब शॉट है। इस एरिया में फील्डर लगता भी नहीं है, ज़्यादातर इस एरिया में यहाँ लेग साइड में और ये नज़दीक में लगा के रखते हैं। ये पॉइंट के इस साइड में एक फील्डर होता है, इसके बीच में बहुत सारा गैप होता है, तो इस गली में आप आराम से निकाल सकते हैं अगर आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस है। अब स्टांस की जो बात आई, स्टांस में हम ये खड़े हैं तो ये जो कर्व होता है ना, इस कर्व से आप सभी शॉट खेल सकते हैं। अब इन शॉटों को खेलने के लिए मैंने channel में बहुत सारे वीडियो बना रखे, कोई शॉट ऐसा नहीं है आपको जो नहीं मिलेगा। और उसको गौर से देखेंगे, छोटी-छोटी बारीकियां और छोटी-छोटी जो मिस्टेक्स हम लोग करते हैं शॉट खेलने में, वो मिस्टेक्स उन वीडियोज़ में मैंने बता रखी हैं, क्योंकि एक ही वीडियो में सब कुछ बता नहीं सकता, बहुत लंबा हो जाएगा। वो मिस्टेक्स को देखते हुए अगर आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे, इस स्टांस से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। इस स्टांस से आप लगभग सभी शॉट खेल सकते हैं। बाकी बैट का ग्रिप कैसे करना है, बैक लिफ्ट कितना उठाना है, बैट स्विंग कैसे तेज़ करना है, बॉडी में पावर कैसे लाना है, ये सारी चीज़ें हर के ऊपर वीडियो बनी है। ये स्टांस, ये राइट फुट थोड़ा लेग फुट से थोड़ा सा आगे होगा, इसलिए होगा क्योंकि ये साइड हमने मजबूत ना। अगर आप देखो, अगर आप सीधे खड़े हैं या ज़्यादा थोड़ा सा इस साइड खड़े हैं तो बॉल जब अचानक इस लेवल में ना आप टर्न नहीं कर पाएंगे, अपनी बॉडी को मूव क्विकली नहीं कर पाएंगे, इसलिए ये स्टांस ज़्यादा ज़रूरी है। ऑफ साइड का देखा, ऑफ साइड मिस करने की करते हैं ना बॉल, आजकल ये है ऐसा करके जाते हैं सब, तो ऑफ साइड की बॉल वैसी ही मारी जाती है। मतलब समझ लो ये आप चले गए तो वो फिर आपकी यहीं बनेगी बॉल। और ज़्यादातर बैट का फ्लो किसका कहाँ चलता है, सबका बैट का फ्लो ज़्यादा इधर ही चलता है, ज़्यादा पावर इस साइड को ही लगता है। ऑफ साइड में बहुत कम लोगों का पावर होता है। फिर भी अगर इस स्टांस से आप यहाँ यहाँ चले गए और फिर भी उसने ऑफ में डाल दिया, तो अगर ज़्यादा नज़दीक है तो आप पैर थोड़ा सा निकाल के यहाँ से, लेकिन बैक लिफ्ट आपने यहाँ ले जाना पड़ेगा, यहाँ से इधर को मार सकते हैं। अदरवाइज़ क्या होगा, ये साइड आपने स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा थोड़ा सा, ताकि आप 90% शॉट यहाँ मार सको। बहुत सारे लोग सूर्य कुमार यादव को बोलते थे पहले, इसीलिए उनका सिलेक्शन नहीं होता था टीम में, क्योंकि उनका लेग साइड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, ऑफ साइड कमज़ोर था। बाद में उन्होंने ऑफ साइड के ऊपर वर्क किया तो उनका अब जब ऑफ स्ट्रॉन्ग हुआ ना, अब बॉलर कहाँ डालेगा, तो डालना तो है, या तो मिडल में डालना है, लेग में भी डालना है, ऑफ में सब जगह डालना, तो अब मार ही लेते हैं। पहले इसीलिए बहुत प्रॉब्लम है, इसलिए लेट आए वो इंटरनेशनल में, तो ये होता है। और जो पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान है, आपने देखा होगा, उनका भी 90% गेम लेग साइड में है, वो बहुत ज़्यादा यहाँ पूरा शॉटों को इधर ही खेल जाते हैं। इंटरनेशनल में जब ऐसा हो रहा है तो ये तो टेनिस cricket है, टेनिस में तो आराम से हो जाएगा। आप कुछ दिन मेरे एक प्लेलिस्ट बनी है, उस प्लेलिस्ट को फॉलो करो, उस प्लेलिस्ट में हर एक शॉट के ऊपर वीडियो बनी, उन वीडियो को देखो, आपको फिर इस स्टांस से बहुत इजी लगेगा खेलने में। इतना ज़रूर है, थोड़ा सा आपने सफल करने का कोशिश करना है, क्योंकि बॉलर को डिस्टर्ब होता है। अगर आप ऐसे मूव करते हैं ना, बॉलर को डिस्टर्ब होता है खेलने में। लेकिन ये दो तीन चीज़ें हैं, एक तो यहाँ वाले यॉर्कर बॉल को स्ट्रॉन्ग बनाना है, फुल लेंथ बॉल में कृष्णा सातपुते की तरह बार बार डाल के यहाँ यहाँ से हेलीकॉप्टर शॉट मार सकते हैं या सीधे भी मार सकते हैं उसको, मिड मिड ऑन और mid wicket की तरफ सीधे भी मार सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। बहुत बढ़िया स्टांस है, एक बार करके देखें। बाकी जो इनकी बेसिक चीज़ें होती है, बैट पकड़ने का तरीका, वो सब बताया हुआ है, सब चैनल में बताया हुआ है। प्ले लिस्ट में ज़रूर जाना, प्ले लिस्ट में जाने के बाद tennis cricket six hitting tips करके है, उसमें सारे वीडियोस, अगर वो करीब 20-25 वीडियो है, 30 के करीब है समथिंग, वो सारी देख ली, देखते जाओ देखते जाओ, उस पर वर्क करते जाओ, फिर देखो अपना गेम कितना ज़्यादा इम्प्रूव होता है। गाइस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में कुछ और लेके आएंगे, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।